इंग्लैंड और श्रीलंका के बीच तीसरे टेस्ट के दूसरे दिन इंग्लैंड के तेज गेंदबाज chris woakes को स्पिन गेंदबाजी करते हुए देखा गया। स्टेडियम में खराब रोशनी के कारण woakes के पास स्पिन गेंदबाज बनने के अलावा कोई विकल्प नहीं था। काले बादल छाने के कारण अंपायरों को लाइट के लेवल चेक करनी पड़ी और उन्होंने इंग्लैंड के कप्तान ओली पोप को बताया कि तेज गेंदबाजी के लिए रोशनी बहुत कम है। woakes, जिन्होंने पहले ही ओवर में चार गेंदें फेंकी थी, उन्हें छह गेंदों का अपना कोटा पूरा करने के लिए स्पिनर के रूप में आखिरी दो गेंदें उसने गेंदबाजी की। woakes को स्पिन गेंदबाजी करते देख जो रूट, जो एक बेहतरीन पार्ट टाइम स्पिनर भी है, अपनी हंसी नहीं रोक पाए। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें।